पहले पाकिस्तान ने साउथ अफरीका से अपने घर में टी टॉंटी सिरीज जीती फिर उनी के घर में जाकर बंडे सिरीज जीती और अब टी टॉंटी की बारी है और उसका एक टेलर दिखा दिया है पहले ही मैच में पाकिस्तान ने बहुत शांदार जीत पाकिस्तान की और जीत की आधर डाली है ये बहुत अच्छी बात है और हार नहीं मानते और दूसरी बात यह है कि बाबर आजम अब अकेले नहीं है और पहले को कि अकेले पड़ जाते थे और इसी वज़ा से वह अपिक्षित परिनाम नहीं दे पा रहे थे और अब इमाम-ul-Hak कभी उनका साथ देते हैं One Day Cricket में कभी फकर जमान जो है उनका बरपूर साथ देते हैं और दो मैच बैक-टू-बैक सल्चरी बनाकर उनने जतायी है और उनको अच्छा है नाम भी मिला कि क्रिकेट में टीम में शामिल करके और तीसरे नमबर पर रिजवान रिजवान जो है बता और ओपनर उन्होंने बहुत अच्छी अपनी भूमीका को अंजाम दिया है पहले नेपियर में मैच जिताया उसके बाद उन्होंने जो साउथ अफरीका के खिलाव अपने घर में एक सेंचरी बनाई एक हाफ सेंचरी बनाई बियालिस रन बनाए और यहां फिर एक और अच्छी पारी खेली उन्होंने दवाब में बहुत अच्छा गिलते हैं मागाली और लिंडे की जो उन्होंने धुनाई की है लगातार गेंदों पर वो वास्ता में काबिले तारीफ है मिडल ओर पाकिस्तान का वंडे क्रिकेट में बहुत कमजोर था लेकिन यहां पर मिडल ओर बहुत स्टांग है टी टूंटी क्रिकेट में जहां पर हफीज भी आते हैं जो जिन्होंने अपना सवाँ टी टूंटी मैच खेला है बहुत अपने आपने बहुत बड़ी बात लेकिन इस मैच को वो यादगार नहीं बना हैं जिन्होंने बहुत कम गेंदों पर कभी 200 कभी 200 की स्ट्राइक रेक्रेट से रन बनाए हैं मैच जितवाए हैं यह अपने आप में काबिलेतारी बात है और एक अच्छी बात पांचमी और अंतिर बात यह है कि बेंच स्टैंट अब तीरे-देरे मजबूत हो रही है जहा नहीं मिली बेंच पर हैं अभी और बेंच की यह खिलाडियों को जब अबसर मिलेगा तो निश्चत तोर पर यह भी कहर बरपा सकते हैं खराब जो अभी नेगटिव पॉइंट्स हैं वो बालिंग है शाहिंशा फृदी जो की मुक्ष स्टाइक बालर हैं वो काफी महंगे स तो बात समझ में आती है आपके पर रन भी पड़ेंगे लेकिन बहुत महंगे साबित हो रहे हैं शुरौती औरों में उस्मान कादिर लाइन लेंगे से जूचते हुए दिखाई दे रहे हैं गती थोड़ी सी बढ़ा ली है उन्होंने स्पिन बालिंग मुझे समझ में नही है कि वो पैसे प्यों कर रहे हैं टीम कंपोजिशन देखिए आप यह नंबर तीसरे पर यही आता है एक स्पिनर रखते तो शायद बेतर होता टीम में क्योंकि शर्जीत और आसिप में से आप एक को खिला सकते थे रिजवान क्योंकि रिजवान से पहले मतलब अगर आप द पाकिस्तानी वो थोड़ा उससे बचना होगा लगातार जो एक साथ विकेट गिरते हैं हैदर अली और नवास का यहां विकेट गिरा बंडे में हमने चार-चार विकेट गिरते हुए देखे हैं बहुत ही कम स्पैन में जब नोखिया पुरी तरह से हावी हो गए थे और पा हारे हुए और अब करनी चाहिए कि साथ अवरीका को साल में डीरटी सीरीज जीतने के बाद आप पहले क्लीन सुएब कीजिये उस्शिप नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं है से sprayषी जीति ये क्योंकि जीतने की आदात आद को डालनी होगी यह बहुत ही महत्तपून है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूरें